हेलो दोस्तों, आज का जो Ecl T10 league का जो drx vs Helsinki Titans के बीच में जो मैच होने वाला है दोस्तों, उसके बारे में हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। ग्रुप सी का ये फर्स्ट मैच रहेगा दोस्तों। इस मैच के अंदर क्या कुछ रिसेंटली परफॉर्मेंस रही थी, हेड टू हेड के रिकॉर्ड भी आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों दोनों स्क्वाड के T20 और T20 domestic के रिकॉर्ड भी आपको यहाँ पे कवर करवाने वाला हूँ। बैटिंग ऑर्डर क्या कुछ रहने वाला है वो भी आपको बताऊंगा। साथ में दोस्तों अगर इस मैच के अंदर कोई भी अपडेट रहती है या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आता है जिसका रिकॉर्ड मैं आपको यहाँ पे कवर नहीं करवा रहा हूँ, उसका रिकॉर्ड दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको टेलीग्राम के ऊपर T10 के साथ में ICC academy Arabian T20 league के रिकॉर्ड भी आपको मिल जाएंगे। शारजा 100 लीग कवर करवा रहा हूँ दोस्तों, उसके रिकॉर्ड भी आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। KCC T20 के रिकॉर्ड आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। साथ में दोस्तों कल असम T20 league start होने वाली है तो उसके रिकॉर्ड भी मैं वहाँ पर कवर करवाने वाला हूँ। अगर दोस्तों इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, इस मैच की dream11 team बनाने से पहले इनके जो रिकॉर्ड रहे हैं, पिच रिपोर्ट के अंदर क्या कुछ रहा है, हेड टू हेड के अंदर क्या कुछ रहा है, पहले वो देख लेते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे dream11 की टीम क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें तो काटमा ओवल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर ये मैच होने वाला है। लास्ट 5 मैच का अगर रिकॉर्ड देखें तो दोस्तों एवरेज पहले बैटिंग करने वाली टीम का एवरेज स्कोर रहा है दोस्तों 85 रन, चेज करने वाली टीम का एवरेज स्कोर रहा है 86 रन। लास्ट 5 में से 2 मैच जो रहे हैं वो पहले बैटिंग करने वाली टीम ने विन किए हैं, चेज करने वाली टीम ने 3 मैच विन किए हुए हैं। ये रिकॉर्ड दोस्तों लास्ट 5 मैचेज का रहने वाला है। यहाँ पे दोस्तों अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो T10 के अंदर इन दोनों टीमों के बीच में एक मैच खेला गया है। DRX ने वो मैच विन किया था। DRX ने दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए 128 रन बनाए थे, चेज करते हुए दोस्तों एस हेलसिंकी टाइटंस ने 101 रन के ऊपर ऑल आउट हो गई थी उस मैच के अंदर। उस मैच की समरी के अंदर देखें तो दोस्तों नियाज हाजमा ने 55 रन बनाए थे, आहद कुरैशी ने दोस्तों 12 रन बनाए थे और एक विकेट निकाला था। जाहिदुल्लाह कमाल नंबर 4 के ऊपर खेलते हैं, 40 रन उस मैच के अंदर बनाए थे। अहमद नबी ओपनिंग करेंगे, 23 रन बनाए थे। अफरीदी यासिन ने 2 विकेट निकाले थे, कामरान हमजाई ने 3 विकेट उस मैच के अंदर निकाले थे। ड्यूरेक्स क्रिकेट क्लब का अगर रिसेंटली रिकॉर्ड देखें तो लास्ट 5 में से 2 मैच इन्होंने विन किए हुए हैं। लास्ट मैच की प्लेइंग 11 देखें तो नियाज हाजमा दोस्तों तो इनके प्रॉपर ओपनर रहते हैं, 14 मैच के अंदर 195 रन बना चुके हैं, अटैकिंग प्लेयर रहेंगे, ओपनिंग करने वाले हैं। T20 domestic का रिकॉर्ड देखें तो 178 मैच खेल चुके हैं, 4072 रन, 97 विकेट इनके नाम रहे हैं, लेकिन T10 के अंदर बॉलिंग नहीं करने वाले। एवरेज अगर देखें तो 25 की एवरेज रहती है, 25, 50 और 2 सेंचुरी लगा चुके हैं T20 domestic के अंदर। अहमद नबी ओपनिंग करेंगे, अटैकिंग प्लेयर रहेंगे, रिकॉर्ड भी शानदार रहा है T10 के अंदर। 14 मैचेज के अंदर 363 रन बना चुके हैं। T20 domestic देखें तो 86 मैचेज के अंदर 1830 रन, 39 विकेट अभी तक निकाले हुए हैं। कामरान अहमदजाई नंबर 3 के ऊपर खेलेंगे, 10 मैच अभी तक खेले हैं, 112 रन, 10 विकेट T10 के अंदर निकाल चुके हैं। T20 domestic का रिकॉर्ड देखें तो 104 मैचेज के अंदर 2192 रन और 51 विकेट इनके नाम रहे हैं। तभी भाटी दोस्तों ये ऑलराउंडर रहेंगे, बॉलिंग डिपार्टमेंट के अंदर मिल जाएंगे। नंबर 4 के ऊपर खेलेंगे, 14 मैचेज के अंदर 139 रन, 15 विकेट निकाल चुके हैं। लास्ट 5 इनिंग्स के अंदर दोस्तों मिनिमम 1 विकेट इनके नाम हर मैच के अंदर रहता है, साथ में बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। 155 मैच T20 domestic खेल चुके हैं, 2090 रन, 201 विकेट निकाल चुके हैं।
साथ में दोस्तों 22 की एवरेज रहती है, 12 50 भी लगा चुके हैं। मोहम्मद निसार 10 मैच अभी तक T10 के खेले हैं, 188 रन 6 विकेट इनके नाम रहे हैं। T20 domestic के अंदर 70 मैच के अंदर 2831 रन 23 विकेट इनके नाम रहे हैं। 50 की एवरेज रहती है इनकी T20 domestic के अंदर और 13 50 और 7 सेंचुरी लगा चुके हैं। उस्मान खान के बारे में बात करें दोस्तों अभी तक T10 के मैच खेले नहीं है, 4 T20 match खेले हुए हैं, 4 मैच के अंदर 41 रन 4 विकेट इनके नाम रहे हैं। साथ में दोस्तों T20 domestic के अंदर 18 मैच के अंदर 262 रन 13 विकेट ये निकाल चुके हैं। वाहिद अब्दुल ने 13 मैच अभी तक खेले हैं T10 के, 13 मैच के अंदर 13 विकेट। T20 domestic का रिकॉर्ड देखें तो 68 मैच के अंदर 556 रन 78 विकेट इनके नाम रहे हैं। अमर जाहिर दोस्तों ये विकेट कीपर रहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा लो ऑर्डर के अंदर खेलते हैं। 14 मैच अभी तक T10 के खेल चुके हैं, 37 रन ही मात्र इनके नाम रहे। T20 domestic का रिकॉर्ड भी इतना अच्छा नहीं रहा है, 119 मैच के अंदर 1209 रन ही अभी तक बना पाए हैं। अफरीदी यासिन 14 मैच के अंदर 11 विकेट इनके नाम रहे हैं। T20 domestic के अंदर 50 मैच के अंदर 177 रन 90 विकेट निकाल चुके हैं। अलेक्जेंडर की बात करें 13 मैच के अंदर 12 रन इनके नाम रहे, बैटिंग इनकी आती नहीं है, बॉलिंग इनसे करवा नहीं रहे हैं। शेरजाई अजमल दोस्तों इस मैच के अंदर खेल सकते हैं क्योंकि दोस्तों T20 domestic के अंदर 6 मैच के अंदर 10 विकेट इनके नाम रहे हैं। बाकी लास्ट मैच के अंदर 2 प्लेइंग 11 रही थी, उसमें से 1-2 प्लेयर मिसिंग रहे हैं, तो हो सकता है इस मैच के अंदर आपको शेरजाई अजमल खेलते हुए दिख सकते हैं। अरसलान नूर की बात करें 17 मैच के अंदर 62 रन 13 विकेट T20 domestic के अंदर। अतीफ जाहिर 90 मैच के अंदर 43 विकेट इनके नाम रहे हैं T20 domestic के अंदर। हेलसिंकी टाइटन की बात करें दोस्तों लास्ट 5 में से मात्र एक ही मैच ये विन कर पाए हैं। इनके पास में 2 फिनलैंड के इंटरनेशनल प्लेयर रहने वाले हैं, लेकिन इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है सारे के सारे दोस्तों, इतनी अच्छी स्क्वाड नहीं रहने वाली। यहाँ पे गुलाम अब्बास बुट की बात करें ये इनके अच्छे ओपनर रहने वाले हैं, अटैकिंग प्लेयर रहेंगे। 11 मैच अभी तक खेल चुके हैं, 363 रन 4 विकेट भी इनके नाम रहे हैं। बाकी दोस्तों कभी कोई पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। 85 मैच के अंदर 2398 रन 90 विकेट इनके नाम रहे हैं T20 domestic के अंदर। 30 की एवरेज आती है, 17 50 और 1 सेंचुरी लगा चुके हैं। आहद कुरैशी 10 मैच के अंदर 186 रन 8 विकेट इनके नाम रहे हैं। ओपनिंग करने वाले लास्ट 2 मैच के अंदर 2 50 इनके नाम रही है T10 के अंदर। डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देखें तो 65 मैच के अंदर 1284 रन 11 विकेट इनके नाम रहे हैं। अनिकेत पुस्ती दोस्तों ये फिनलैंड के प्लेयर रहने वाले हैं, 11 मैच के अंदर 125 रन ही बना पाए हैं T10 के अंदर। T20 international match का रिकॉर्ड देखें तो 12 मैच के अंदर 167 रन और 6 विकेट इनके नाम रहे। T20 domestic के अंदर 213 मैच खेल चुके हैं, 5054 रन 63 विकेट इनके नाम रहे हैं। 33 की एवरेज आती है, 25 50 और 2 सेंचुरी भी अभी तक लगा चुके हैं। जाहिदुल्ला कमल 10 मैच के अंदर 113 रन इनके नाम रहे हैं T10 के अंदर। T20 का रिकॉर्ड देखें तो 208 मैच के अंदर 3300 रन 86 विकेट निकाल चुके हैं। खालिद मंगल की बात करें दोस्तों इतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहने वाली, जरूर ये फिनलैंड की तरफ से काफ़ी ज़्यादा मैचेस खेल चुके हैं। 6 मैचेस के अंदर अभी तक T10 के अंदर 54 रन ही बना पाए हैं। T20 international के अंदर 8 मैचेस के अंदर 134 रन इनके नाम रहे हैं। T20 domestic का रिकॉर्ड भी इतना अच्छा नहीं रहा है, 96 मैचेस खेल चुके हैं, 1568 रन और 19 विकेट ही इनके नाम रहे। बिलाल मसूद 14 मैच के अंदर 213 रन 10 विकेट इनके नाम रहे हैं। T20 domestic का रिकॉर्ड देखें तो T20 domestic के अंदर इनके नाम विकेट नहीं रहे, 8 मैच खेले 127 रन, कोई विकेट इनके हाथ नहीं लगा, लेकिन T10 के अंदर बॉलिंग कर रहे हैं, वहाँ पे विकेट निकाले हुए हैं। जाकी कमल दोस्तों ये इनके विकेट <coughs> 4 मैच के अंदर 1 विकेट इनके नाम रहा है दोस्तों। 7 मैच के अंदर 233 विकेट इनके नाम रहे हैं। T20 domestic के अंदर दोस्तों ये बॉलर रहने वाले हैं। वाहिद कुरैशी की बात करें 5 मैच के अंदर 6 विकेट इनके नाम रहे हैं T10 के अंदर। T20 domestic के अंदर 83 मैच के अंदर 69 विकेट। अदनान सैयद ने 6 मैच में 4 विकेट निकाले हैं। वहीं पर दोस्तों अगर T20 domestic का रिकॉर्ड देखें तो 124 मैच के अंदर 108 विकेट इनके नाम रहे हैं। फैजल सादात दोस्तों ये इनके विकेट टेकर बॉलर रहने वाले हैं। अभी T20 खेल के आए हैं, T10 अभी तक खेले नहीं है। T20 का रिकॉर्ड देखें तो 16 मैच के अंदर 23 विकेट इनके नाम रहे हैं। वहीं पर दोस्तों T20 domestic के अंदर 27 मैच के अंदर 39 विकेट निकाल चुके हैं। अबीदुल्ला सिद्दीकी की बात करें 5 मैच के अंदर 2 विकेट इनके नाम रहे। T20 domestic का रिकॉर्ड भी इनका अच्छा रहा है, 131 मैच के अंदर 158 विकेट इनके नाम रहे हैं। एक्स्ट्रा प्लेयर्स का रिकॉर्ड देखें दोस्तों मैंने इनका रिकॉर्ड भी यहाँ पे डाल दिया है। तीनों प्लेयर अभी तक T10 खेले नहीं है, T20 domestic ही खेले हैं, तो इनका रिकॉर्ड आप यहाँ पे कवर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों 1-2 प्लेयर बाकी रहे हैं, अगर उनमें से कोई खेलता है तो उनका रिकॉर्ड भी मैं आपको कवर करवा दूंगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे dream11 team के अंदर देखें तो यहाँ पे दो अच्छी ऑप्शन आपको मिल जाएगी, ए पुस्ती या फिर जाकी कमल। दोस्तों इन दोनों में से आप किसी एक को, जाहिदुल्ला कमल या फिर अनिकेत पुस्ती, इन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हैं। ये नंबर 3 के ऊपर खेलेंगे, ये नंबर 4 के ऊपर खेलेंगे। Last match head to head के अंदर जाकीउल्ला कमल ने 40 रन की पारी खेली थी। अनिकेत पुस्ती तो थोड़ा सा इनके पास एक्सपीरियंस रहने वाला है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैचेज भी खेल चुके हैं, फिनलैंड की तरफ से भी खेले हुए हैं। इन दोनों में से आप किसी एक को पिक कर सकते हैं। जाहिर को यहाँ पे पिक मत कीजिएगा क्योंकि नंबर 7-8 तक तो इनकी बैटिंग नहीं आती है। यहाँ पे दोस्तों तो बैटिंग डिपार्टमेंट से देखें तो ए नबी दोस्तों आपको ओपनिंग करके देंगे, साथ में दोस्तों इनका रिकॉर्ड भी अच्छा रहा है और अटैकिंग प्लेयर रहने वाले हैं। जी अब्बास बुट की बात करें दोस्तों ये भी ओपनर रहने वाले हैं, ये भी अटैकिंग प्लेयर रहेंगे। तो तकरीबन 13-14 मैचेज खेले हैं अभी तक दोस्तों, 350 से ऊपर रन बना चुके हैं T10 के अंदर। एच नियाद को दोस्तों तो आप मैंने यहाँ पे रखा हुआ है क्योंकि ये एम निसार से अगर कंपेयर करें दोस्तों एम निसार नंबर 5-6 के ऊपर खेलेंगे। वहीं पर दोस्तों एच नियाज जो रहने वाले हैं वो आपको ओपनिंग या फिर वन डाउन के ऊपर खेलते हुए मिलने वाले हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे सेफली ऑप्शन ये रहने वाला है। अगर आप इनकी जगह एम निसार को रिप्लेस करवाना चाहें तो आप इनको रिप्लेस करवा सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें दोस्तों 4 ऑलराउंडर्स को यहाँ पे पिक किया हुआ है। आद कुरैशी दोस्तों ये इनके की प्लेयर्स में से एक रहेंगे, ओपनिंग करेंगे, साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। लास्ट 2 इनिंग्स के अंदर 250 इनके नाम रही है T10 के अंदर। बी मसूद की बात करें दोस्तों ये इनके विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, 10 मैचेज के अंदर 10 विकेट निकाल चुके हैं, साथ में दोस्तों ये बैटिंग भी कर लेते हैं, तकरीबन 200 रन भी बना चुके हैं T10 के अंदर। की अहमद जाहिद को दोस्तों मैंने पिक किया क्योंकि last head to head match हुआ था, उस मैच के अंदर 3 विकेट भी इन्होंने निकाले थे। साथ में दोस्तों ये टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग भी करते हैं और आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। उस्मान खान को दोस्तों मैंने यहाँ पे पिक किया, 4 मैच के अंदर 45 रन 4 विकेट इनके नाम रहे हैं T20 के अंदर। दोस्तों इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है T20 के अंदर, T10 का रिकॉर्ड दोस्तों इनका नहीं है क्योंकि T10 अभी तक नहीं खेले हैं। अगर आप दोस्तों इनकी जगह अब्दुल वाहिद कुरैशी को अगर आप यहाँ पे रिप्लेस करवाना चाहें तो आप इनको करवा सकते हैं, दोनों के दोनों ही अच्छी ऑप्शन रहेगी। उस्मान रियाज का दोस्तों अगर रिकॉर्ड देखें तो T20 domestic के अंदर अच्छा रहा है, साथ में ये आपको बॉलिंग भी इस मैच के अंदर करके देने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों वाहिद कुरैशी हो सकता है आपको टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग इनकी ना आए, लेकिन बॉलिंग के अंदर ये भी आपको 2 ओवर करके देने वाले हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट से 3 बॉलर्स को यहाँ पे पिक किया हुआ है।
अब्दुल के बारे में बात करूँ दोस्तों, ये इनके विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, हर मैच के अंदर पूरी 2 ओवर करते हैं। यहाँ पे दोस्तों एफ शहजाद इसी मैच के अंदर आए हैं, अभी तक T10 खेले नहीं है। T20 domestic का इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है, 19 मैच के अंदर 23 विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों। अच्छी ऑप्शन रहने वाली है, पूरे 2 ओवर आपको करके देने वाले हैं। टी बाटी दोस्तों ये कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रोडक्ट रहने वाला है, नंबर 4 के ऊपर खेलेगा, साथ में आपको 2 ओवर भी करके देने वाला है। लास्ट 5 मैच का रिकॉर्ड देखेंगे तो हर मैच के अंदर मिनिमम 1 विकेट इनके नाम जरूर रहता है। साथ में नंबर 4 के ऊपर खेलेंगे तो वहाँ पे बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। दूसरे प्लेयर्स की बात करें दोस्तों, ए यासिन को अगर आप यहाँ पे रखना चाहें तो इनको भी रख सकते हैं, ये भी 2 ओवर करने वाले। Last head to head match हुआ था, उस मैच के अंदर इन्होंने 2 विकेटें निकाले थे। DRX का थोड़ा सा पलड़ा यहाँ पे भारी रहने वाला दोस्तों, हो सकता है इस मैच के अंदर हेलसिंकी टाइटंस भी पलटवार कर सकती है। लास्ट मैच जो हेड टू हेड हुआ था उस मैच के अंदर DRX ने मैच विन किया था। कैप्टन के लिए दोस्तों यहाँ पे अब्दुल अहाद कुरैशी को दोस्तों मैंने यहाँ पे पिक किया, क्योंकि ओपनिंग करेंगे साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। लास्ट दोनों इनिंग्स के अंदर 250 भी लगा चुके हैं। तैमूर भाटी की टी भाटी की बात करूँ दोस्तों, ये थोड़ी सी अच्छी ऑप्शन रहेगी, नंबर 4 के ऊपर खेलेंगे, साथ में आपको पूरे के पूरे 2 ओवर भी डाल के देने वाले हैं। इनके अलावा तो दूसरे कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो ए नबी को दोस्तों ग्रैंड लीग टीम के अंदर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। जी अब्बास बुट को भी ट्राई किया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों दोनों के दोनों ओपनर रहने वाले हैं और दोनों के दोनों का ही प्लेयर का रिकॉर्ड भी अच्छा रहा है, क्योंकि दोस्तों लास्ट सीरीज की बात करें तो अभी तक दोनों ने 13-13 14-14 मैच खेले हुए हैं और दोनों प्लेयर के 350 से ऊपर रन रहे हैं T10 के अंदर। बाकी दोस्तों इनके अलावा अगर कोई भी अपडेट रहा या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आया उसका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।